Hello children, how are you? Hope you all are fine. आप सभी लोग अच्छे होंगे। चिल्ड्रन, आज हम क्लास फिफ्थ की इंग्लिश बुक मैरीगोल्ड की जो फर्स्ट यूनिट है उसकी पोएम पढ़ेंगे, ice cream man. तो ice cream man poem पढ़ने से पहले हम सीजन्स पे कुछ बात करते हैं, कुछ सीजन्स के बारे में जानते हैं। तो जो मेन सीजन्स होते हैं वो होते हैं winter season, spring season, rainy season, autumn season and summer season. Winter season, जो विंटर सीजन होता है वो coldest season of the year होता है, साल का सबसे ठंडा मौसम होता है और इसमें बहुत कोल्ड होने लगता है, ठंड होने लगती है, कई जगह पे स्नोफॉल भी हो जाता है, बर्फ़ गिर जाती है और जब बर्फ़ गिरती है तो सबको बड़ा मज़ा आता है, तो लोग उससे प्ले करते हैं और आ, कई लोग स्नोमैन बनाते हैं और उसके साथ प्ले करते हैं। अपने को ठंड से बचाने के लिए लोग फायर, आग जलाते हैं और फायर के पास बैठकर आग सेकते हैं और हॉट टी और हॉट कॉफ़ी पीते हैं। ठंड से बचने के लिए जैकेट पहनते हैं लोग, ग्लव्स, दस्ताने पहनते हैं, स्वेटर पहनते हैं और वुलन कैप भी पहनते हैं। और जो ये विंटर सीज़न है ये मिड नवंबर से फरवरी तक चलता है। स्प्रिंग सीज़न, स्प्रिंग सीज़न जब जाड़ा खत्म होता है और गर्मी की शुरुआत होती है तो स्प्रिंग सीज़न आता है। स्प्रिंग सीज़न में क्या होता है, ग्रीनरी छा जाती है चारों ओर, हरियाली छा जाती है, पेड़ों में नए नए पत्ते, लीव्स आती है, फ्लावर्स खिलने लगते हैं और हल्की हल्की गर्मी शुरू होती है और जो हमारी अर्थ है वो बहुत ब्यूटीफुल दिखाई देती है। और जो फूलदेई का त्यौहार मनाते हैं हमारे पहाड़ में, वो भी स्प्रिंग सीज़न की शुरुआत में ही मनाया जाता है। Rainy season, rainy season summer के बाद आता है, गर्मी के बाद आता है और ये लगभग जुलाई से सितंबर अक्टूबर तक चलता है। रेनी सीज़न में बरसात होती है, रेन होती है और जो गर्मी में पानी की कमी हो जाती है वो दूर होने लगती है, लोगों को गर्मी से राहत मिलती है, रिवर्स में, पॉन्ड्स में वाटर लेवल इंक्रीज हो जाता है और क्रॉप्स को भी पानी मिलता है। जो फार्मर्स क्रॉप्स उगाते हैं ना, फसल उगाते हैं, उसको भी पानी मिल जाता है, वाटर मिल जाता है। और अपने को रेन से बचाने के लिए लोग जब बाहर जाते हैं तो अपने अपने साथ अम्ब्रेला लेके जाते हैं, रेन कोट पहनते हैं और बच्चे रेन, बच्चों को रेन बहुत अच्छी लगती है तो वो पेपर बोट बना के जो रेन वाटर है उसमें उसको तैराते हैं और खेलते हैं और बड़ा उनको मज़ा आता है।
Autumn season autumn season autumn season में हल्की हल्की ठंड शुरू होने लगती है और दिन थोड़े से छोटे और रातें थोड़ा सा लंबी होने लगती है। टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन होने लगता है और जो ऑटम सीज़न है उसमें जो पेड़ों से जो पत्ते हैं वो गिरने लगते हैं। और जब घास कटती ना हमारे पहाड़ में, वो भी ऑटम सीज़न में ही काटी जाती है। Summer season summer season year का सबसे हॉटेस्ट सीज़न होता है, सबसे गर्म सीज़न होता है और ये स्प्रिंग के बाद आता है, बसंत ऋतु के बाद आता है। इसमें डेज बड़े होने लगते हैं और नाइट्स छोटी होने लगती है। और बहुत गर्मी होती है तो लोग फ़ैन चलाते हैं, कूलर चलाते हैं, एसी चलाते हैं और बहुत सारे ठंडी ठंडी चीज़ें खाते हैं, जैसे वाटरमेलन, तरबूज, मस्क मेलन, खरबूज और cold drinks भी पीते हैं। और एक चीज़ और सभी लोग खाते हैं, वो सभी को पसंद होती है। वो क्या चीज़ होती होगी, क्या आप बता सकते हो? हम्म यस, आइसक्रीम। तो जो आइसक्रीम है वो भी लोग बड़े मज़े से खाते हैं, ओके। तो जो आइसक्रीम होती है वो कोल्ड होती है क्योंकि स्वीट होती है, मीठी होती है एंड क्रीमी भी होती है, क्रीम की जैसी होती है एंड बड़ी वंडरफुल होती है खाने में। और everyone's favourite treat specially on a hot summer day is an ice cream. और हॉट समर डे में सबकी एक फेवरेट ट्रीट होती है ice cream. And everyone's favourite person might just be the ice cream man. और आइसक्रीम मैन सभी का फेवरेट पर्सन होता है। आइसक्रीम मैन सबको पसंद आता है क्योंकि वो आइसक्रीम डिफरेंट फ्लेवर्स की आइसक्रीम अपने साथ लेके आता है। जो जो अच्छा, तो हम ये पोएम पढ़ते हैं आइसक्रीम मैन। तो जो आइसक्रीम मैन पोएम है इसको लिखा है Rachel Field ने और उन्होंने इसमें बताया कि कैसे आइसक्रीम मैन जॉय लेके आता है जब बहुत गर्मी होती है, scorching heat, summer days में जो scorching हीट होती है, बहुत चिलचिलाती गर्मी पड़ती है, तो उससे वो रिलीफ लेके आता है और वो वैरायटीज़ ऑफ आइसक्रीम अपने कार्ट में लेके आता है और cold drinks भी लेके आता है। तो बच्चे उसको देख के बहुत खुश होते हैं। तो हम पढ़ते हैं poem ice cream man. When summer's in the city and bricks a blaze of heat. जब शहरों में, स्पेशली शहरों में समर का मौसम होता है, गर्मी का मौसम होता है और बहुत गर्मी होती है। Bricks a blaze of blaze of heat means जैसे आग लग रही हो, मतलब इतनी गर्मी होती है जैसे लगता है कि जैसे आग लगी हुई हो और सभी कुछ गर्म हो जाता है।
ब्रिक ब्रिक मीन्स होता है ईंटें, तो ईंटें भी गर्म हो जाती है। The ice cream man with his little cart, ice cream man अपनी लिटिल कार्ट, कार्ट मीन्स ठेला जैसा होता है ना, जिसमें फोर व्हील्स लगे होते हैं, तो वो लेके आता है। तो वो goes trundling down the street, वो गलियों में जाता है तो उसकी जो आ, कार्ट होती है उसकी व्हील से आवाज़ आती है, जब व्हील्स मूव करते हैं तो उससे आवाज़ आती है खड़खड़ खड़खड़। Beneath his round umbrella, oh what a joyful sight. और उसकी राउंड अम्ब्रेला, बीनीथ मीन्स नीचे, उसकी राउंड अम्ब्रेला के नीचे, उसकी जो कार्ट है उसके ऊपर एक राउंड अम्ब्रेला लगी होती है, तो उसकी जो कार्ट है उसके नीचे व्हाट अ जॉयफुल साइट, बड़ा सुंदर नज़ारा होता है, बड़ा खुशनुमा नज़ारा होता है जब वो to see him fill the cones with mounds of cooling brown and white, जब वो अपने कोन्स को, आइसक्रीम के कोन्स को कूल ठंडे ठंडे ब्राउन और वाइट कलर के माउंट्स से भरता है। मत, मतलब कि जब कोन होता है ना, आपने देखा है कोन, उसके ऊपर जब उसमें वो ब्लैंक खाली कोन होता है उसमें आइसक्रीम के क्रीम भरता है तो वो ऊपर तक आ जाता है। तो माउंट्स मीन्स होता है हीप, ढेर, मतलब कि ऊंचा ऊंचा। वनीला चॉकलेट स्ट्रॉबेरी और थिली चिली थिंग्स टू ड्रिंक, और उसकी जो आइसक्रीम के फ्लेवर होते हैं अलग अलग होते हैं, जैसे वनीला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी, अलग अलग फ्लेवर की आइसक्रीम लेके आता है और उसमें चिली थिंग्स टू ड्रिंक और पीने के लिए चिली चिली थिंग्स भी होती है। From bottles full of frosty fizz, green, orange, white और पिंक। और वो अपने साथ कुछ कोल्ड ड्रिंक्स की बॉटल लेके आता है, जो चिल्ड ड्रिंक लेके आता है, जिसको खोलने पे हिसिंग साउंड आती है, बबलिंग साउंड आती है, और वो अलग अलग कलर के होते हैं, ग्रीन, ऑरेंज, वाइट और pink. His cart might be a flower bed, और उसका जो कार्ट है, उसकी जो ठेला है, उसकी जो ठेला है वो ऐसा लगता है जैसे कि कोई फ्लावर का बेड होगा, फूलों का बिस्तर होगा, और उसमें रोजेज और स्वीट पीस बिछे होंगे, मतलब कि कलरफुल लगता है, colourful colourful ice cream, colourful cold drinks लेके आता है, तो उसका जो आइसक्रीम का जो कार्ट है बड़ा सुंदर लगता है। The way the children cluster round as thick as honey bees, और जब उसके कार्ट के चारों ओर बच्चे क्लस्टर, क्लस्टर मीन्स गैदर, इकट्ठे हो जाते हैं, तो चारों ओर इकट्ठे हो जाते हैं, ऐसे इकट्ठे हो जाते हैं जैसे कि हनी बीज, मधुमक्खियाँ अपने छत्ते में जब भन बनाती है ना, तो मधुमक्खियों की तरह इकट्ठे हो जाते हैं। तो उस, वो जो उसकी अम्ब्रेला, राउंड अम्ब्रेला है, उसके नीचे बड़ा अच्छा लगता है जब बच्चे उसके चारों ओर इकट्ठे होकर आइसक्रीम खाते हैं और वो कोल्ड ड्रिंक्स उनको देता है, उनको आइसक्रीम के कोन्स देता है, तो बड़ा अच्छा लगता है। ओके, तो अब हम इस पोएम को करेंगे recite. Okay, now I will recite the poem. मैं इसको रिसाइट करूंगी, आप ध्यान से सुनना, फिर आप भी इसको रिसाइट करेंगे। Okay, yes. <clears throat> When summer's in the city and breaks a blaze of heat, the ice cream man with his little cart goes trundling down the street. When summer's in the city and breaks a blaze of heat, the ice cream man with his little cart goes trundling down the street. Beneath his round umbrella, oh what a joyful sight to see him fill the cones with mounds of cooling brown and white. Beneath his round umbrella, oh what a joyful sight to see him fill the cones with mounds of cooling brown and white. Vanilla, chocolate, strawberry, or chilly things to drink from bottles full of frosty fizz, green, orange, white or pink. Vanilla, chocolate, strawberry, or chilly things to drink from bottles full of frosty fizz, green, orange, white or pink. His cart might be a flower bed of roses and sweet peas. The way the children cluster round as thick as honey bees. His cart might be a flower bed of roses and sweet peas. The way the children cluster round as thick as honey bees, as thick as honey bees. Now children, you will also recite the poem, listen it carefully and recite it again. When summer's in the city and breaks a blaze of heat, the ice cream man with his little cart goes trundling down the street. Beneath his round umbrella, oh what a joyful sight to see him fill the cones with mounds of cooling brown and white. Vanilla, chocolate, strawberry, or chilly things to drink from bottles full of frosty fizz, green, orange, white or pink. His cart might be a flower bed of roses and sweet peas. The way the children cluster round as thick as honey bees, as thick as honey bees, as thick as honey bees. Thank you, children.